नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वैद्य ऋषि की arshkalp किट के बारे में। इसके फ़ायदे जानेंगे और इसके नुकसान जानेंगे और कैसे इसको इस्तेमाल किया जाता है और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल करना चाहिए, इन सभी बातों को भी इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए Subscribe, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे भी ऑल पे टच करना ना भूलेगा। दोस्तों ये जो arshkalp है ये वैद्य ऋषि कंपनी की आदि है और इसमें कैप्सूल मिलते हैं आपको छः और एक मिलती है arshkalp की ऑइंटमेंट जो कि लगाने के लिए होती है बवासीर के मस्सों पर, ठीक है। तो बहुत पुरानी कंपनी है और इसका जो एमआरपी है किट का, इसका है एक सौ बारह रुपये, ठीक है। और जो भी इसमें कंटेंट्स हैं बिल्कुल ही आयुर्वेदिक है, जैसे कि इसमें है अजादिराचता और तीस ग्राम जो कैप्सूल के कंटेंट्स मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। और इसमें है जो दूसरा है इसमें पाइपर निग्रम और प्लम्बागो, मुसुआ, जिंगीबर एक्स्ट्रम, टर्मिनालिया, पिक्रोजिया और ऑइंटमेंट में भी आ, कुछ कुछ इससे रिलेटेड है, सिनम मोनम है जैसे अजारिता है और लॉसोनिया। तो ये इसके कंटेंट्स हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसको इसको थोड़ा ओपन करके देख लेते हैं किस प्रकार की इसमें जो है कैप्सूल हैं। ये देखिए छः कैप्सूल की पैकिंग आपको मिलती है, साथ में आपको एक ये मिलता है यूज़ करने का, इसमें तरीका वगैरह बताया हुआ है और परहेज बताए हुए हैं कि क्या-क्या परहेज करने हैं आपने जब इस मेडिसिन को जो है इस्तेमाल करना है। तो ये ऑइंटमेंट है आपको मिलती है लगाने के लिए, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं इसकी यूजेस की। दोस्तों इसका इस्तेमाल बवासीर को ठीक करने के लिए किया जाता है, piles को ठीक करने के लिए किया जाता है। जैसे कि किसी भी प्रकार की piles हो, जैसे कि खूनी बवासीर, बादी बवासीर, अंदरूनी मस्से हो जाते हैं, कई लोगों को अंदर तक मस्से हो जाते हैं और बाहरी मस्से, और उसमें बवासीर में सूजन आना या दर्द होना और बहुत ज़्यादा खून आना, जलन होना, खुजली होना और शौच करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होना, तो सभी कंडीशन में इस मेडिसिन का जो है इस्तेमाल किया जाता है। तो इसकी डोज़ के बारे में जानते हैं कि इसको कैसे लेना है। आपने क्या करना है कि इसके रोज़ दो कैप्सूल लेने हैं खाली पेट सुबह, ठीक है। रोज़ खाली पेट दो कैप्सूल लेने हैं तीन दिन तक, ठीक है। रोज़ दो ही कैप्सूल लेने हैं तीन दिन तक। और जो इसके परहेज़ होते हैं तो ऑइंटमेंट का भी बता देता हूँ। इस ऑइंटमेंट को लगाना है आपने शौच वाली जगह पे, गुदा द्वार पे, मस्सों के ऊपर इसको लगाना है, तो आपको इससे तुरंत आराम मिलेगा दर्द, सूजन में, जलन में, ठीक है। तो इसको भी आपने लगाना है। तो इसमें भी इसकी डोज़ के बारे में सब कुछ दिया हुआ है वैसे तो देख सकते हैं आप। दो कैप्सूल लेने हैं आपने सुबह खाली पेट, फीके दूध के साथ लेने हैं, ठीक है। पानी के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन इस पर स्पेशल लिखा हुआ है फीके दूध के साथ ही लेना है, तो आप फीके दूध के साथ ही लीजिएगा, ठीक है। और इसमें जो खास करके परहेज बताए गए हैं जो कि आपने आपको करने ही पड़ेगा, जैसे कि इसमें है तीन दिन तक जब जब तक आपकी ये दवाई चलती है, आपने इन पांचों चीज़ों के अलावा कुछ भी नहीं लेना है। जैसे कि आप रोटी, मूंग की दाल ले सकते हैं बिना नमक और मसालों के, ठीक है, नमक भी नहीं डला होना चाहिए इसमें। और गेहूं का दलिया ले सकते हैं बिना नमक और मसालों के, दूध बिना शक्कर का ले सकते हैं, सादा पानी पी सकते हैं, दाल, दलिया और रोटी में देसी घी का प्रयोग करें। मतलब ये इसके परहेज़ हैं, ये आपको करने तीन दिन कर लेना यार, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो हो सकता है आपकी बवासीर जो है बिल्कुल ठीक हो जाए, ठीक है। तो तीन दिन तक परहेज़ करना पड़ेगा आपको इसका, और इस कैप्सूल को तीन दिन तक लेना है और मलहम को भी आपने तीन दिन तक इस्तेमाल करना है, ठीक है। बाद में अगर बचती है तो आप लगा सकते हो, ठीक है। तो ये इसके फ़ायदे हो गए। तो अगर देखो ये डिपेंड करता है कि कितनी पुरानी बवासीर है, ठीक है। तो हो सकता है आपको ये बाद में लेने की ज़रूरत पड़े, लेकिन आपने जब भी इस्तेमाल करना है डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करना है, अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल नहीं करना है इसका, ठीक है। डॉक्टर को चेक करा के फिर आप उनको बता सकते हैं हम ये ले सकते हैं या नहीं, फिर वो बता देंगे आपको कि ले सकते हो या नहीं, ठीक है। तो ये इसके फ़ायदे हो गए और डोज़ हो गई, ठीक है। तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं, कई बार इसको लेने से क्या होता है कि कई लोगों को उल्टी, घबराहट या फिर मतली, चक्कर, ये सब साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं। देखो मेडिसिन है है आयुर्वेदिक, लेकिन फिर भी कई चीज़ें जो है कई लोगों को सूट नहीं करती हैं, तो उसमें रिएक्शन हो सकता है, कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो अगर तो आपको भी इनमें से कोई प्रॉब्लम लगती है इसको लेने से, तो आप इसे तुरंत बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।